अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा गले का डिज़ाइन जो कि लेस होगी हमारे पास में, बहुत बेहतरीन लगती है ये लेस जब लगा लेते हैं। तो इसको सीखने के लिए दोस्तों वीडियो को आप एंड तक देखें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पैटर्न चाहिए तो स्क्रीन पर जो नंबर दिया गया है आप उस पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब करते हैं हम वीडियो को शुरू। तो ये देखिए दोस्तों, ये लेस हमने लिए एक, ये लेस है और एक हमने ये बटन लिया है, ये इस तरीके से इस पर लगेगा, और एक ये बटन, ये दो बटन और दो ये हमने ले लिए। और ये हमारे पास में पेस्टिंग है, ये हमने फ्रंट की कटिंग पहले ही कर रखी है। तो इस तरीके से हम इसको हटा देते हैं। अब ये देखिए, जैसे हमारे पास ये पेस्टिंग है, बुकरम नहीं है ये, ये पेस्टिंग है जो चिपकती है, क्योंकि इस डिज़ाइन में आप जो चिपकने वाली पेस्टिंग लगाएंगे इससे बहुत अच्छी लुक आती है। तो इस तरीके से देखिए हमने इसको फोल्ड करा है। तो फोल्ड करने के बाद में इसकी जो चौड़ाई है वो नौ इंच है और इसकी लंबाई है वो साढ़े सोलह इंच है। तो इस तरीके से देखिए आप फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद में देखिए हमें इसका गला जो है वो ब्रॉड रखना है छः इंच। तो इस तरीके से हम निशान लगाएंगे ये तीन इंच का, और आधा इंच यहाँ पे लेंगे मार्जिन जो हमारा कंधे में दबेगा। गला डीप हमारा है साढ़े छः इंच, तो इस तरीके से ये साढ़े छः इंच का निशान लगाएंगे और एक निशान हम यहाँ पे भी तीन इंच इस तरीके से लगा लेंगे। ये हमारा सीधा बॉक्स बन जाएगा इस तरीके से। देखिए अभी बॉक्स बनने के बाद में अब ये देखिए इसको हम यहाँ से इस तरीके से ये इसकी शेप देंगे, जैसे कि हम ये पांच शेप दे रहे हैं, आप कोई और भी शेप कर सकते हैं। तो इस तरीके से शेप देने के बाद में इसको देखिए हम यहाँ से सवा इंच इस तरीके से, और ये सवा इंच ये देखिए ऐसे, ये हमारा सवा इंच, ये सवा इंच की पट्टी हमारी यहाँ पे आएगी। और इस तरीके से यहाँ से लेंगे हम सवा इंच, ये देखिए इसे इस तरीके से निशान लगाएंगे। और निशान लगाने के बाद में देखिए इसको इस तरीके से बिल्कुल शेप दे देंगे जैसे कि हमने इसमें दी है गले में। देखिए इस तरीके से ये इस तरीके से शेप आ जाएगी। अब ये यहाँ से जो गला डीप है इस जगह से इस जगह पे आपको ये आठ से साढ़े आठ इंच इस तरीके से रख लेना है। ये मैं साढ़े आठ इंच रख रहा हूँ, आप लंबाई कम बढ़ कर सकते हैं। अब ये देखिए इसको हमें नीचे से भी इस तरीके से ही शेप देनी है जैसे कि हमने गले की दी थी। ये देखिए इस तरीके से। अब ये शेप देने के बाद में हमें यहाँ से इसको देखिए कटिंग करना है ऐसे।
ये देखिए इसको इस तरीके से, क्योंकि ये जो पेस्टिंग होती है ना थोड़ी काटने में हार्ड होती है, तो इस तरीके से आराम से ऐसे पकड़ के काटेंगे ये, नहीं तो एक नीचे की पेस्टिंग जो होती है ना वो फिसल जाती है। ये देखिए इस तरीके से, और इसको देखिए हमें यहाँ से इस तरीके से शेप दे देनी है। ये देखिए इस तरीके से, तो ये हमारा इस तरीके से ये गला पूरा ये कट गया। यहाँ पे कटने के बाद में हम इसका ये कपड़ा है, इस कपड़े पे हमें इसको पेस्टिंग कर देनी है। ये जो कपड़ा है हमें लेना है, लेने के बाद में देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे, और पहले लगाएंगे हम कपड़े पे अच्छी तरीके से प्रेस, ऐसे करके देखिए। ये प्रेस लगाने के बाद में कपड़ा हमारा जो हो जाता है सीधा। अब इसको हमें पेस्टिंग को इस पर रख के ऐसे और इसको इस तरीके से प्रेस लगा देंगे तो ये इसमें हमारा चिपक जाएगा ऐसे करके। ये देखिए इसको चिपकाने के बाद में फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इस तरीके से पेस्टिंग कर ली है। पेस्टिंग करने के बाद में इसको भी मैंने ऐसे फोल्ड कर लिया है। अब फोल्ड करने के बाद में देखिए हमें इसमें इस तरीके से एक कट लगाना है बीच सेंटर का। ये हमारा कट लगेगा इस तरीके से। और हमने जो ये फ्रेंड ले रखा है, इस फ्रेंड को हम इस तरीके से लेंगे और ये देखिए इसमें भी हम एक कट लगाएंगे यहाँ पे बीच सेंटर का, इस तरीके से। ये दोनों कट लग गए। अब इसको हमें इस तरीके से खोलना है फ्रेंड को और इस पर ऐसे करके ये रख देना है। देखिए ये इस तरीके से रखने के बाद में ये हमें उल्टी तरफ रखना है ऐसे करके। इस गले को ऐसे इसके ऊपर ऐसे रखेंगे उल्टी तरफ से। और ये देखिए ये बिल्कुल यहाँ से सेंटर मिला के हम यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे बीच सेंटर की। उसके बाद में यहाँ पे एक जड़ में सिलाई लगाएंगे इस तरीके से, यहाँ से ये इस तरीके से। तो दोस्तों इसको लगाने के लिए चलते हैं मशीन पर। तो ये देखिए दोस्तों हम आ गए मशीन पे। मशीन पे आने के बाद में हमें इस तरीके से देखिए जो हमने ये कट लगाए दोनों, इन कट को इस तरीके से मिला लेना है और इस तरीके से देखिए सिलाई लगानी है। ये जो सिलाई हम लगाएंगे यहाँ पे, ये हमें लगानी है इस तरीके से। देखिए जो हमारी सेंटर आ रहा है इस जगह पे ऐसे करके, इस तरीके से देखिए ये हमारी सेंटर की सिलाई हो गई इस तरीके से। अब ये जो हम गला बनाएंगे इसके अंदर, अभी हमारी सिलाई जो लग गई है पूरी, लगने के बाद में ये हमारा गला ना तो अब इधर जाएगा ना इधर जाएगा, क्योंकि ये हमारा बिल्कुल बीच सेंटर हो गया। तो इस तरीके से देखिए अब इसके जड़ में सिलाई लगाएंगे ऐसे हल्का सा, बिल्कुल जो हमारी ये पेस्टिंग है इससे हल्की सी एकदम हटा देंगे, बिल्कुल बारीक सा, ताकि जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो ये अंदर का कपड़ा हमारा बाहर नज़र नहीं आना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से।
बिल्कुल ये गुलाई पे जब आप सिलाई लगाएं ना तो बिल्कुल आराम से सिलाई लगाएं। ये देखिए ये इस तरीके से आपको ये नज़र आता होगा। इस पर मैंने इसका धागा जो है ना थोड़ा सा डार्क लगाया है ताकि आपको नज़र आए। अब ये हल्का सा हमने ऐसे लगाया है, जब इसको फोल्ड करेंगे ना तो फोल्ड करने के बाद में ये जो निशान देखिए हमारा जो है ये अंदर की साइड चला जाएगा, तो इधर हमारी बिल्कुल फिनिशिंग आ जाएगी। तो इस तरीके से ये पूरी सिलाई लगा लेंगे और यहाँ पे एक पैर के मार्जिन से इसको कपड़े को काट लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इस तरीके से पूरी सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद में ये इस तरीके से मार्जिन लेके काट दिया है और ये यहाँ पे जहाँ गुलाई आती है इस जगह पे मैंने ये इस तरीके से देखिए कट लगा ली है। अब इसको हम इस तरीके से देखिए ऐसे पलट देंगे, ये देखिए ऐसे करके। अब ये पलटने के बाद में ये देखिए ऐसे करके हम इस पर लगाएंगे एक सिलाई किनार की, इस तरीके से। तो हमने जो हल्की सी हटा के सिलाई लगाई थी उससे ये फ़ायदा है कि देखिए ये जो कपड़ा है ना ये नज़र नहीं आता है, ये बिल्कुल इधर एकदम फिनिशिंग के साथ में आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए ये इस तरीके से हमने ये किनार पे बिल्कुल सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद में देखिए ये जो लेस है इस लेस को हम लगाएंगे। इस लेस को इस तरीके से हम इसके अंदर ऐसे करके रखेंगे और इसमें लगाएंगे हम सिंगल बूट। तो पहले सिंगल बूट लगा लेते हैं, उसके बाद आपको दिखा। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने सिंगल बूट लगा लिया है और अब इसको देखिए लेस को इस तरीके से लेंगे और इसके अंदर ऐसे रखेंगे। ये देखिए ऐसे करके ये वाली लेस होती है। इसको लगाने का एक फ़ायदा ये होता है कि आप इसको डाई करके अगर लगवाएंगे तो इस पर कलर भी चढ़ जाता है, आप किसी भी कलर की डाई करवा सकते हैं। और इसका दूसरा फ़ायदा ये है कि आप इसको अगर कभी धुलाई करते हैं तो धोने से ये चीज़ टूटती भी नहीं है। जैसे मोती वगैरह हम लगाते हैं तो ये टूट जाते हैं। तो देखिए इसको लेस को बिल्कुल यहाँ से जड़ में ऐसे करके अच्छी तरीके से इसको दबा के और ये आराम से सिलाई लगाएंगे ऐसे करके। ये देखिए ऐसे करके। और जहाँ इसको घुमाना चाहेंगे ये लेस, इसकी ये भी खासियत है, ये आराम से घूम भी जाती है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके जहाँ घुमाएंगे जिधर घुमाएंगे आराम से ये उधर एक एक पीस इसका आपका घूम जाएगा ऐसे करके। जो ये होता है एक एक, एक बिल्कुल एकदम देखिए ऐसे करके। बस आपको क्या करना है कि लेस को अंदर ऐसे दबा के रखना है और आराम से इसके जड़ में सिलाई लगा लेनी है ऐसे करके।
ये देखिए जो हमारा ये सेंटर है, इस सेंटर का भी ध्यान रखें इस तरीके से इसको ला के, और ये देखिए इस तरीके से ये लगाएंगे सिलाई। तो देखिए ये लगाने के बाद में इस तरीके से ये लगा लेंगे हम पूरी, और उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से पूरी मैंने ये लेस लगा ली है। अब एक लेस लगाएंगे हम गले के अंदर, और वो इस तरीके से लगाएंगे। देखिए ऐसे करके रखेंगे ये, और इसको यहाँ से देखिए ऐसे करके पकड़ेंगे और इस तरीके से ये देखिए ऐसे करके बिल्कुल इसको ऐसे करके जड़ में सिलाई लगानी है ये लेस दबाने के बाद। देखिए इस तरीके से इसको लेस को खोलते जाएंगे और ये लगाते जाएंगे। तो इसी तरीके से ये मैं पूरी लेस लगा लूँगा और उसके बाद आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये इसकी फाइनल लुक है इस तरीके से, और ये गला जो है बहुत ज़्यादा उठ गया और बहुत ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है। इसके अंदर क्या करना है हमें, अभी हमें ये चीज़ लगानी है। देखिए आप बाज़ार में ये आराम से मिल जाती हैं, या आपके पास बटन हो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमें रखना है ये, और एक बटन ये इस तरीके से देखिए इसके अंदर ये ग्रीन पन आ रहा है, इसको इस तरीके से रखेंगे। ये देखिए ऐसे करके इसके नीचे, और एक बटन यहाँ पे लगाएंगे इस तरीके से ये रखेंगे। देखिए अब ये देखिए इसकी लुक कितनी प्यारी आ रही है इस तरीके से। तो इस तरीके से आप ये दो भी लगा सकते हैं और तीन भी लगा सकते हैं। तीन लगा लेंगे तो और ज़्यादा पास में हो जाएगा, नहीं तो इस तरीके से अगर दो लगा लेंगे ये ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।